cricketsecrickettak पे आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं फराज, मेरे साथ मौजूद है सऊद। आज हम बात करेंगे स्कॉटलैंड और वेस्ट इंडीज़ के वर्ल्ड कप से बाहर हो जाने के बाद ग्रुप्स का क्या सिनेरियो बन रहा है, इस हवाले से बात करेंगे। और हम बात करेंगे कल वर्ल्ड कप के मेन राउंड सुपर ट्वेल्व का आगाज़ होने जा रहा है, कल दो बड़े मैचेस खेले जाएंगे, उस हवाले से बात करेंगे।
हाँ तो
और हम बात करेंगे mcg Melbourne cricket ground के weather updates के हवाले से क्या अपडेट्स आ रही हैं, Pakistan और इंडिया मैच के कितने परसेंट चांसेस है, इस हवाले से बात करेंगे। उससे पहले cricketsecrickettak को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसी हम वीडियो पोस्ट करें नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।
देखोगे तो ज़रूर।
तो फिर क्या कहते हो, आज जो इतना बड़ा अपसेट हुआ, हम यही मान के चल रहे थे कि भाई वेस्ट इंडीज़ हमारे ग्रुप में आएगी,
पहली बात तो यकीन नहीं आ रहा कि वेस्ट इंडीज़ वर्ल्ड कप से क्वालिफायर राउंड में बाहर हो गई, यकीन नहीं आ रहा बिल्कुल भी अभी तक।
यकीन नहीं आ रहा। पर देखें सऊद, उन्होंने वाकई में ही बिल्कुल भी अच्छी क्रिकेट नहीं खेली, वो अगले राउंड के लिए जाना डिजर्व भी नहीं करते थे।
अच्छी क्रिकेट नहीं खेली, बहुत ही बुरी क्रिकेट खेली है। नहीं करते थे।
आयरलैंड ने अच्छा खेला, वो डिजर्व करते थे Pakistan को ज्वाइन करना, बिल्कुल अच्छी खेली।
उनसे अच्छी तो नामीबिया ने खेली है कल।
लास्ट मोमेंट तक के डिसाइड नहीं हो पा रहा था कि कौन सी टीम हार रही है, कौन सी टीम जीत रही है।
कौन जीत रहा है?
यहाँ तो वेस्ट इंडीज़ पूरे मैच में कहीं वापस आया ही नहीं। तो Pakistan का ग्रुप तो Pakistan का ग्रुप तो और आसान हो गया।
आया ही नहीं है, वन साइड मैच हुआ है।
ज़रा पढ़ के बताएं अपने व्यूअर्स को Pakistan के मैच किस किस टीम में,
सबसे पहले हम Pakistan और इंडिया का मैच पढ़ेंगे जो संडे वाले दिन होने जा रहा है, लेकिन इसमें बारिश की नज़र हो सकता है।
जो कि बारिश की नज़र हो सकता है।
अगर बारिश हो जाती है इंडिया Pakistan को मिल जाएगा एक एक पॉइंट। और बिल फर्श आप ले लो, इंडिया अगर चारों मैच जीत जाता है अपने उसके बाद तो इंडिया टॉप नाइन पे हो, मतलब टॉप वन पे होगी नौ पॉइंट के साथ।
वन पे हो, ठीक है,
और Pakistan जो है साउथ अफ्रीका से फंस सकता है। अब उसके बाद Pakistan का जिम्बाब्वे और नीदरलैंड से, उससे तो जीत जाएगा। देखो आप भी यही मानते हो, मैं भी, ये पर्थ में खेला जाएगा, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
ये दो मैच अगर जीत जाता है Pakistan, उसके बाद है अफ्रीका से मैच आएगा, अफ्रीका पे, अफ्रीका का मैच जीतना ज़रूरी होगा। अल्लाह ना करे अगर हार जाता है Pakistan तो बहुत मुश्किल होगा।
देखिए सऊद, अगर हार गया ना जिम्बाब्वे से, अफ्रीका से, तो मुश्किल नहीं, नो, हम नॉकआउट हो जाएंगे वर्ल्ड कप से।
देखो अब बांग्लादेश से हम जीत जाते हैं तो हमारे सात पॉइंट होंगे, और अफ्रीका जाहिर सी बात है अफ्रीका इन तीनों से। और रन रेट की भी बात करूँ मैं, Pakistan अगर एक एक पॉइंट मिल जाता है और Pakistan अपने उसके बाद चारों मैच जीत जाता है तो Pakistan तो बासानी गया। लेकिन इंडिया या Pakistan किसी दोनों को अगर semifinal में जाना है, अफ्रीका को हराना ज़रूरी है, दोनों को, दोनों को हराना पड़ेगा।
हराना ज़रूरी है,
और रन रेट पे बात करें तो रन रेट पे हम इतने अच्छा काबू नहीं कर पाएंगे। अगर रन रेट पे बात आए, रन रेट पे बात आएगी इंडिया और अफ्रीका फेवरेट है, फिर
नहीं कर पाते, बाजी ले जाएंगे। पर Pakistan के लिए एक लकी चार्म ये हो रहा है कि इंडिया के मैच के बाद ना Pakistan के बाद दो हल्की टीम है।
उठ, गिर के उठने के चांस है अगर अल्लाह ना करे हारता है तो।
हाँ देखें, हाँ अल्लाह ना करे कि Pakistan हारता है, पर देखें मैं सच कह रहा हूँ कि जिम्बाब्वे और नीदरलैंड को हम भारी मार्जिन से हरा सकते हैं, हम अपना रन रेट स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं।
हरा सकते हैं,
हम यही मान के चलेंगे कि इंशाल्लाह पाकिस्तान इंडिया को बीट कर देगा संडे वाले दिन, ठीक है।
बीट कर देगा इंशाल्लाह।
अगर वहाँ बीट कर देता है ना तो अगले दो जो मैचेस हैं वो बिल्कुल ईजी हैं, पाकिस्तान टॉप पे आ सकता है, जैसे 2021 के वर्ल्ड कप में पाकिस्तान आ गया था।
हम्म
बस इतना फ़र्क है, पिछले साल हमने टॉप की टीमों को हराया था, इस बार हमारे पास दो आसान टीम है।
लेकिन हम्म हाँ आसान टीम है।
फिर आती है बारी साउथ अफ्रीका की। साउथ में शुरू में मुझे एक डाउट हो रहा था कि पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका का मैच गाबा में, ब्रिस्बेन गाबा में, और अगर खुदा ना खास्ता वो मैच वहाँ होता ना तो पाकिस्तान की बैटिंग नहीं नहीं अभी सिडनी में जहाँ पे बैटिंग फ्रेंडली पिचेस होती हैं, अच्छी पिचेस होती हैं, बाउंस वहाँ इतना नहीं मिलता।
ब्रिस्बेन गाबा में अभी, सिडनी में। हम्म
अगर गाबा में होता ना मैच तो पाकिस्तान को बाउंस के खिलाफ वैसी प्रॉब्लम होती है और वो पिचेस हैं भी बाउंसी पिचेस, तो पाकिस्तान वहाँ फंस जाता।
बाउंसिंग पिचेस।
साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी पाकिस्तान को फेवर मिल रही है। और बांग्लादेश की बात करें वो एडलेड में, तो पाकिस्तान तो हर जगह से फेवरेट है, बॉलिंग में
हम्म देखो हर जगह से फेवरेट है, लेकिन अगर पाकिस्तान जो है इंडिया पाकिस्तान साउथ अफ्रीका से हार जाते दोनों, तो फिर ये दोनों रंग रेट पे आएंगे।
दोनों रन रेट पे आएंगे।
अगर चार तीन टीम में कहता हूँ आठ आठ पॉइंट लगा दी थी ना, जैसे पिछले साल ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका बाहर हो गई थी, तो मैं समझता हूँ रंग रेट पे बात आएगी तो पाकिस्तान के बाहर होने के ज़्यादा चांस है, क्योंकि हम रंग रेट इतना अच्छा लेके नहीं जीतते,
साउथ अफ्रीका, जो बात है हकीकत है, क्योंकि क्योंकि अगर जिम्बाब्वे हमारे खिलाफ नब्बे रन पे ऑल आउट भी हो गई ना, तो हमने वो नब्बे रन भी मुझे ऐसा लगता है कि वो सोलह ओवर में ही चेस करने हैं। हमारी टीम ऑल आउट जाके दस ओवर में चेस नहीं करेगी, क्योंकि हमारे खिलाड़ी को इरादा ही नहीं होता कि आउट ऑफ द बॉक्स जाके बैटिंग करें, अपना रन रेट सेट करें।
तो नहीं कर सकती।
इस वर्ल्ड कप में रन रेट बहुत अहमियत रखेगा, क्योंकि सात से आठ मैच बारिश की नज़र हो जाएंगे, जो बारिश की वजह से ख़राब होंगे,
बहुत अहमियत है, हो जाएंगे कम से कम सात या आठ मैच बोल लो सही, एक टीम का एक मैच तो ज़रूर ख़राब होना है
ज़रूर ख़राब हो रहा है, जिसमें कि पाकिस्तान और इंडिया का मैच ऑलमोस्ट ख़राब होता हुआ नज़र आ रहा है।
पूरा हो रहा है। छः ओवर का मैच होगा अगर हुआ तो छः या पाँच, और दोनों कैप्टन इस पर एग्री नहीं करते।
व्यूवर्स को बताते चलें, आईसीसी चाहता है बेशक छः ओवर का मैच हो पर मैच लाजमी हो, और अगर पाकिस्तान और इंडिया का मैच बगैर बॉल फेंके ही ख़त्म हो जाता, वॉश आउट हो जाता, तो एक सौ पचपन करोड़ रुपए का नुकसान है आईसीसी को।
और अगर हम्म नुकसान है आईसीसी को,
और ब्रॉड ब्रॉडकास्टर का तो एक अलग ही कहानी है।
अलग ही है वो तो, मतलब बहुत नुकसान है, करोड़ रुपए का नुकसान है इंडिया पाकिस्तान का अगर मैच नहीं होता। आईसीसी कोशिश में लगा छः ओवर का हो, उनको मैच लेट करना पड़े लेकिन करेंगे वो।
मैं आपको बताता चलूं, पाकिस्तान का पहला मैच तेईस अक्टूबर को अगेंस्ट इंडिया मेलबर्न और सत्ताईस अक्टूबर को अगेंस्ट जिम्बाब्वे पर्थ में खेला जाएगा, और नीदरलैंड के खिलाफ भी पर्थ में खेला जाएगा तीस अक्टूबर को।
हम्म हम्म
तीन नवंबर को फिर पाकिस्तान टीम ट्रैवल करके सिडनी आ जाएगी, जहां पे साउथ अफ्रीका का मस्ट विन पाकिस्तान के लिए गेम होगा, ये वो गेम खेला जाएगा।
इंशाल्लाह।
फिर उसके बाद पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश छः अक्टूबर को, वो भी एडलेड में खेला जाएगा। मेरी नज़र में पाकिस्तान के पास इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती थी।
बहुत अच्छा मिला है। वेस्ट इंडीज़ आपका बाहर हो गया जिससे हमें डर लग रहा था कि वो दो वर्ल्ड कप से हमारे साथ क्या करता आ रहा है।
दो से नहीं, तीन से।
तीन से।
चौदह, सोलह चौदह, सत्रह, बीस हाँ तकरीबन तीन वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज़ ने हमारे साथ तलपट किया, हमें वर्ल्ड कप से बाहर किया है।
हाँ चौदह भी टी ट्वेंटी। हम्म।
अब हम बात करते हैं कल जो वर्ल्ड कप के आगाज़ होने जा रहा है, सुपर ट्वेल्व का, बहुत बड़े मैच है।
पहला मैच बारिश की नज़र है।
पहला ही मैच बहुत बड़ा है और वो भी बारिश की नज़र हो सकता है, हो सकता है वो।
अस्सी परसेंट है, हो नहीं सकता है।
फिर भी हम यही मान, हम तो चाहेंगे कि मैच हो, मैच टिकट सेल हो चुकी है, ज़ाहिर सी बात है होम टीम का मैच है ऑस्ट्रेलिया और अगेंस्ट न्यूजीलैंड।
और सारी टिकटें सेल हो चुकी है सिडनी की भी। होम टीम का अगेन न्यूजीलैंड।
इन टीमों की भी राइवलरी चलती है, पर ऐसी राइवलरी नहीं है कि
जैसे ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड की होती है ना ऐसी चल नहीं है।
जीने मरने का मामला नहीं है जिसमें पाकिस्तान और इंडिया के फैंस आपस में लेते हैं।
हम्म नहीं है।
ये मैच भी बारिश की नज़र होने के चांस है। फिर दूसरा मैच अफगानिस्तान वर्सेस इंग्लैंड।
इंग्लैंड का है।
पहले मैच आप किसको फेवरेट कह रहे हो अगर मैच होता है तो?
ऑस्ट्रेलिया है ऑस्ट्रेलिया है।
ऑस्ट्रेलिया ये, क्योंकि मुझे भी ऐसा लगता है कि न्यूजीलैंड इस बार वर्ल्ड कप में कुछ खास करने नहीं जा रही।
लगता है लेकिन वो वर्ल्ड कप में ही उठेगा, कल पता लग जाएगा हमें।
उठ जाएगा वो तो देखेंगे, पर जैसे वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया,
वो ग्रुप अच्छा है, काफ़ी टफ है, हर कोई एक दूसरे को टफ टाइम देगा, ऑस्ट्रेलिया को हटा के मैं समझता हूँ। ऑस्ट्रेलिया तो इस वर्ल्ड कप की फेवरेट टीम है।
मैं आपको आप लिख के दे रहा हूँ, उस ग्रुप में जो ऑस्ट्रेलिया को सबसे टफ टाइम देगी ना, बहुत ऑकवर्ड बात करने जा रहा हूँ, श्रीलंका देगी। श्रीलंका कभी भी ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया से वन साइड मैच नहीं हारती।
जी। नहीं हाँ तो यही तो कह रहा हूँ, उनके स्पिनर अच्छे हैं, वो नहीं खेल पाते ऑस्ट्रेलिया।
जैसे हम आते हैं ना, वो वो फंसा लेते हैं ऑस्ट्रेलिया को।
हम्म।
ऑस्ट्रेलिया को जिस जिससे कोई उम्मीद नहीं कर रहा श्रीलंका उनको टफ टाइम, मैं ये नहीं कह रहा कि जीते या हारे, पर श्रीलंका बहुत टफ टाइम देगी ऑस्ट्रेलिया को।
हम्म। टफ टाइम देगी,
श्रीलंका के जो स्पिनर्स है वो ऑस्ट्रेलिया को फंसा लेते हैं।
फंसा लेते हैं।
चलें इन मैच पे भी नज़र रखेंगे। फिर हम
और दूसरा मैच जो है अफगानिस्तान और इंग्लैंड,
अफगानिस्तान और उसका उस, उस ऐसी नज़र आ रहा है कि इंग्लैंड इंग्लैंड जीत जाएगा।
वो तो वन साइड नज़र आ रहा है, देखो बासानी वन साइड।
उसमें बारिश के चांसेस हैं,
वो किधर है? सिडनी में ही है मेरे ख्याल से, वो भी वही है, बारिश जाहिर सी बात है।
वो भी वही है। लग रहा है कि कल के दोनों मैच धुल जाएंगे। चलें हम आपसे चाहते हैं इजाज़त। cricketsecrickettak को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अल्लाह हाफिज़।